कि अग्याइब कर आपका स्वागत है आज मैं आप सब को इंजिनरिंग बारे में बताने वाला हूं जो कि 25 कुशन्स यहां से निश्चित ही पूछा जाएगा और मैं टॉप 25 कुशन्स को लेकर आया हुआ हूँ और यह मेरा सब्सक्राइब को लेकर आया हूँ आई चलिए देखते हैं यहां पहला पूछा गया है कि गर्मी के मौसम में अच्छे पेपर पर साधहारन लाइनों के बनाने के लिए निम्न पेंसिल परियोग में लाते हैं तो यह सब्सक्राइब के लिए कौन से परियोग किया जाता है तो यह पर इसके बाद देखिए अगला क्यूशन है यह सब क्यूशन जिदने भी देख रहे हैं वह बहुत ज्यादा इंपॉटेंट है और इसकी पूछन जाने की संभावना है लगभग मान कर चलिए आप और यहां से आपकी क्यूशन जरूर फसेंगे एक जांस में और यह देखिए अगला क्यूशन है ड्राइंग कार के लिए निमने में से किस टाइब की पैंसिल होनी चाहिए तो हेक्सागोनल लग के आकार में बनी हुई पैंसिल जो होती है इस तरह की जिसका आप प्लान देखे कारेंगे पीछे से तो इस तरह से आपको दिखाई देगा तो यह आपका है ड्राइंग के लिए परियों की जाने माली हरी होती है ठीक है इसके बात अगला क्यूशन देखिए अगला जयो來到 है परियोंकिया जाता है इसका सही एंसर जो जाएगा ऑप्सन नमबर भी हो जागा स्क्वाइर पेपर का जो की स्क्वाइर पेपर होता है उसका परियोग किया जाता है फ्रीहंट राइंग के लिए ठीक है इसके बाद अगला क्यूशन देखते हैं अगला क्यूशन है किस ग्राफ पर पर 30 डिगरी में तिर्शी लाइने बनी होती है तो आपने देखा होगा अगर आप देखते होंगे इस तीन दिविल्ऋ होती है यहां से क्यूंचन है किस द्रैंग पर कारके पार्ट पर होती है तो इसका यह दोनों आप्सं आपका सही हो जाएगा ठीक है इसके बाद अगला सबसे बड़ा तो पेपर की साइज के सबसे बड़ा वीडियो अगर नहीं देखे तो पिछला वीडियो जरूर आप देखेगा है तो इसकी सबसे बड़ा पेपर की साइज होती है इसके बाद और इसकी साइज कितनी होती है तो इसकी साइज हो जाती है आट सो एक तालिस इंटू 1100 1189 होती है ठीक है तो यह जीरो से साइज होती है इसके बाद अगला क्यूशन देखते हैं अगला क्यूशन है इसके इसके बाद अगला क्यूशन है तो टी स्कूर का साइज बताना है तो टी स्कूर का साइज बताना है इसके बाद अगला क्यूशन है तो आप लोग साथी साथ लाइक जरूर किजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा गुरुप में सेयर किजिए ताकि आपके साथ आपके मित्रों का भी सहयोग हो जाए और अगला क्यूशन देखिए यहां पर यह है कि पेपर बनी ड्रैंग की लंबाई वह वस्तु की मुल लंबाई को प्रगट करने वाले पैमाने को कहा जाता है तो क्य कहा जाता है ठीक है यह इसे भी मैंने इस के ल को और दोनों को मैंने पिछला वीडियो में बताया है तो वीडियो आप जरूर देखे तो यहां पर देखे पेपर पर बनी हुए ड्रैंग ड्रैंक लंबाई वह वस्तु की मुल लंबाई को प्रगट करने के लिए स्केश्यल पूल रूप जैसे वस्तु का जो साइज है उन दोनों की साइज समान हो तो वह स्केल क्या कहलाती है तो फूल इसकेल कहलाती है ठीक है इसके बाद अगला क्यूशन देखते हैं कि अगला क्यूशन है рेंग क्याकशी है जब जार क्या क्याक्य कुछ उसकी लंबाइ वस्त कि मून लंबाइसे इसके लाद लबाइन इसके तो यह क्या धिक हो यह किस परकार का स्केल कहलाती यहां बताती है तो यह इन लार्जिक स्केल कहलाती है क्योंकि इन लार्ज होता है मनलब की अधिक लंबा होता है ठीक है और जो लोग पहली बार इस वीडियो को देख रहें वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल के आइकन को क्लिक जरूर करें ठीक है इसके बाद अगला क्या कहा जाता है तो इस तरह से अगला क्यूशन हम देखते हैं आपको वीडियो क्योंकि अच्छा लग रहा हो तो लाइक जरूर दबा देजिए क्योंकि लाइक दबाने से आपका कुछ बिगड़ेगा नहीं बलकि आपके लिए फायदा ही होगा क्योंकि यह आपके यूट्यूब चैनल में ही से हो जाएगा आप जब चाहें इस वीडियो को देख सकते ह हैं इसके लाइक फूर्जो की बनाने के लिए किस स्केल का पर यो किया बनाने के लिए कौन साइज स्केल का परयोग किया जाता है तो फूल साइज स्केल किया जाता है या रिडियोसिंग स्केल या फिर इनलार्जिक स्केल या इनमें से कोई भी तो इसमें इनलार्जिक स्केल का परयोग किया जाता है ठीक है तो इनलार्जिक स्केल क्या होता है अभी पीछे मैंने पढ़ी जा सकती है इसका कि बाद अगले क्युषन देखते हैं लकरी बनी होती जो कि वेल्स जंड लक्री का नाम होता है इसके बाद अगला कुशन देखते हैं इसका मानक के अनुसार तीरचे अच्रों का मानक कोड कितना होता है जो तीरचा लेटर लिखा जाता है इस तरह से विच्छा कितना होता है माँनग कोड कितना होता है तो वो 63 से 75 अंस के बीच में होता है ठीक है इसके बाद अगला कुशन देखते हैं अगला क्यूशन यह है कि अभी आंतरी के आलेखन में मुख्यता कितनी परकार के रखाओं का परयोग किया जाता है तो अभी आंतरी की में इंजिरिंग लिए यह आगे यहां पर देखिये मैंने लिग दिया है नीचे सरेकि सिष्टम होती है और युनी डारेक्शनल सिष्टम होती है यह दोनों डायमेंशन के प्रकार है ठीक है और इसके बाद अगला कुशन देखिये है किसी आरेक को सही रूप से समझने में इन में से क्या सहायक है किसी और एक को जाएगा option नंबर यह कोजाएगा बीमांगकन की ऑसकता होती है ठिक है इसके बाद अगला देखते हैं अब लिक व्यों कितने डिग्री पर बनाये जाता है तो अब लिगे अगर आपने देखा होगा वाले में तो जो होता है वो 45-90 डिगेरी पर बना जाता हूं जैसे इस तरह से यह आपका एक बना लिए आप आयाद बना लिए तो यह आपका Oblick इसके बाद देखिए अगला है किस प्रोजेक्शन का एक फेज 36 से उपर वा दूसरा सिरा दाये 45 का कोड़ बनाता है फिर से देख लिए क्या है किस प्रोजेक्शन का एक फेज 36 से उपर ठीक है कोड़ बनाता है यह किस में होता है तो यह अगला क्योशन दिया है और पीछे कौन सा होगा तो क्या कर रहा है यहां पर एक रहे घए होता है मैं यह यह से होता है और घर होता है यहांत्यार हाई है यह आपका ऐश्पी हो गया है यह अगय हो गया वर्टिकल प्लेन हो गया अब इसमें कि क्या कर रहा है यहां पर यहां पर रहेगा और यहां पर रहेगा ठीक है यह आप देख लिजेगा सुधार कर लिजेगा आपने से यहां पर पुछाया है कि कौन साथ चतुर्थांस हो जाएगा तो इस तरह से आज के टॉप 25 पूरे हुए हैं इसमें से बहुत सारे पूछे गया है तो आप लोग ज्यादा से ज्यादा बार इस वीडियो को देखे ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए और जो लोग पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आप लोग मेरे वाटसप ग्रूप से जोड़ना चाहत है तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद मिलते हैं कल अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद